हेलो गाइस, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel study with Aman Cool में। आज हम लाए हैं director of education GNCT of Delhi की Worksheet नंबर 34, जो कि class 8 के लिए है। सब्जेक्ट आपका साइंस है। डेट है 17 फरवरी 2020। आप अपना नेम और अपनी क्लास टीचर का नेम लिख लेंगे। आज हम अपना new chapter force and pressure start कर रहे हैं। तो इसमें हम जानेंगे फोर्स क्या होता है और पुल, पुश, इन सब के बारे में हम जानेंगे। What do we make a do to make an object move? हम किसी ऑब्जेक्ट को मूव कैसे कर सकते हैं? How can we stop a moving object? और हम किसी मूविंग ऑब्जेक्ट को स्टॉप कैसे कर सकते हैं? तो आपको अगर पता है कि अगर हम कार का एग्जाम ले एग्जाम्पल ले लें, कार एक मूविंग ऑब्जेक्ट है और अगर हम उसमें ब्रेक दबा दें तो वो स्टॉप हो जाएगी। तो हमारी डेली लाइफ में भी ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जिन्हें हम पुश करते हैं यानी धक्का देते हैं, या पुल करते हैं यानी खींचते हैं, जिनसे वो मूव होती है। In our daily life we make things move by pushing them. हम किसी भी चीज़ को मूव करते हैं उन्हें पुश करके, धक्का देके। वी स्टॉप मूविंग ऑब्जेक्ट्स और चेंजिंग डायरेक्शन। हम किसी भी ऑब्जेक्ट का चेंज डायरेक्शन चेंज कर सकते हैं, किसी जब ऑब्जेक्ट पे फोर्स को अप्लाई कर सकते हैं और किसी को भी मूव कर सकते हैं। अब आप सोचिए कि ये फोर्स क्या है। Force is defined as push और पुल ऑन एन ऑब्जेक्ट। अब फोर्स को ऐसे डिफाइन करा गया है कि फोर्स किसी भी ऑब्जेक्ट का पुश है या पुल है। अब हम किसी ऑब्जेक्ट को धक्का दे रहे हैं, अगर ये यहाँ पे एक अलमारी है, इसे आप धक्का दे रहे हैं तो ये आगे बढ़ेगी, तो ये पुश हो रहा है उसे, तो इसे भी हम फोर्स कहते हैं। अगर आप इसे अपनी तरफ खींच रहे हैं तो वो पुल हो जाएगा, तो इसे भी फोर्स कहते हैं। किसी भी ऑब्जेक्ट का फोर्स लगा के पुश करना या पुल करना हम उसे फोर्स कहते हैं। अब फोर्स कर क्या सकता है? फोर्स कैन, अब यहाँ पे फोर डायरेक्शन में आपको दे रखे हैं कि फोर्स क्या कर सकता है। A force change the direction of a moving object, moving body. अब किसी भी बॉडी का, किसी भी, अगर आप एक बॉल ले लें, अब यहाँ से आपने इसे बॉल मारा तो ये इधर जाएगी या फिर इधर जाएगी, तो इसकी डायरेक्शन जो चेंज होगी उसे हम कहते हैं वो फोर्स कर सकता है। हमने इसे पुश करके एक मूविंग ऑब्जेक्ट में या चेंज, इसकी डायरेक्शन ही चेंज कर दी। सेकंड हम ले सकते हैं change the shape of an object. किसी भी ऑब्जेक्ट का शेप आप देख सकते हैं, मिट्टी होती है, उसमें फिर हम उसे शेप में ढाल ढाल के उसे घड़ा बनाते हैं, इसमें भी फोर्स लगता है, उसमें भी हम ताकत लगाते हैं अपनी और उसे थोड़ा धक्का देते हैं, उसे थोड़ा पुश करते हैं, उसके पुल करते हैं, इससे ऑब्जेक्ट भी चेंज होती है। इंक्रीज और decrease the speed of moving object, it can also stop it. अब हम आप साइकिल का एग्जांपल ले लें, उसमें हम ब्रेक दबाते हैं और धीरे भी चला सकते हैं, तेज़ भी चला सकते हैं, तो इंक्रीज़ भी होती है स्पीड, डिक्रीज़ भी होती है मूविंग ऑब्जेक्ट की, और इसे स्टॉप भी कर सकते हैं।
फोर्स कर सकती है make a body move that it is rest. अब कोई भी बॉडी अगर रेस्ट में है तो उसे मूव भी कर सकती है। अब ये अगर हमने एक यहाँ पे एक गाड़ी है, इसे हमने यहाँ पे रख दिया तो ये रेस्ट पोजीशन में है, पर हमने इसे थोड़ा सा मूव करा तो ये थोड़ा मूव करने लगी। तो हम किसी भी बॉडी को मूव कर सकते हैं अगर वो रेस्ट पोजीशन में भी हो। तो ये आपकी aaj ki worksheet में बस इतना ही बता रखा था। अब आपकी वर्कशीट में आते हैं कुछ क्वेश्चंस। Now check yourself, अपने आप को दे, दे, देखिए। फर्स्ट क्वेश्चन है व्हाट इज फोर्स। फोर्स क्या है? तो आपको पता है force is a define, force को हम डिफाइन कर सकते हैं कि ये एक पुश है, पुल है किसी ऑब्जेक्ट का। तो आप आंसर नंबर वन में इसे लिख सकते हैं और आप यहाँ से भी इसका आंसर कर सकते हैं। Force is defined as push और पुल ऑन एन ऑब्जेक्ट। तो किसी भी ऑब्जेक्ट में फोर्स को पुश या पुल डिफाइन करा जा सकता है। क्वेश्चन नंबर सेकेंड है व्हाट कैन फोर्स डू और where it where are its effect when applied on object. अब फोर्स क्या करता है और इसके इफेक्ट क्या है, इफेक्ट्स क्या है अगर हम किसी ऑब्जेक्ट पे इसे अप्लाई करें। तो आप इसका आंसर करेंगे फोर्स किसी भी ऑब्जेक्ट का डायरेक्शन चेंज कर सकता है और ये किसी ऑब्जेक्ट का शेप चेंज कर सकता है और इसकी स्पीड बढ़ा सकता है, उसे स्टॉप कर सकता है, उसे डिक्रीज़ कर सकता है, इंक्रीज़ कर सकता है और इसकी जो शेप होती है उसे चेंज कर सकता है और बॉडी को रेस्ट पोजीशन से मूव कर सकता है। तो आप यहाँ लिख सकते हैं या आप ये आंसर भी कर सकते हैं यहाँ से। ये पूरा आप डायग्राम बना लेंगे तो ये भी आपका सही आंसर हो जाएगा और जो मैंने आपको करवाया वो भी हो जाएगा आपका सही। क्वेश्चन नंबर थर्ड है classify the following action as push और pull, put tick mark in the appropriate box. अब आपको क्लासीफाई करना है कि क्या पुश है क्या पुल है और आपको टिक राइट करना है कि क्या पुश है क्या पुल है। यहाँ पे आपको सिचुएशन दे रखी है, यहाँ पे पुश बता रखा है, यहाँ पुल बता रखा है। किकिंग अ बॉल, किसी बॉल को धक्का देना, किसी बॉल को मारना फेंकना, तो वो पुश है और ये वो पुल नहीं है तो उस पर क्रॉस कर सकते हैं आप तो, और नहीं भी कर सकते हैं। मूविंग अ लोडेड कार्ड, किसी लोडेड कार्ड को मूव चलाना तो वो भी पुश ही है। Iron pins attracted to magnet, तो ये पुल है, वो अपने आप को अट्रैक्ट करती है, वो खींचती है। क्लोजिंग अ डोर, किसी जो दरवाजे होता है उसे बंद करना, तो ये पुश है, उसमें हम धक्का लगाते हैं। ड्राइंग वाटर फ्रॉम वेल, यानी जो पा-, जो कुआँ होता है उसमें से पानी निकालना, तो इसमें भी हम पुल करते हैं। थ्रोइंग अ स्टोन, और किसी स्टोन को फेंकना, तो इसमें पुश करते हैं, तो आप इसमें टिक कर लेंगे और जिनमें आपने टिक नहीं करा है उसमें रॉन्ग कर देंगे। तो ये आपका आंसर हो जाएगा आज के आपकी वर्कशीट।
एक और क्वेश्चन है, question number fourth, give some example from daily life where force changes the shape of an object. अब अपनी डेली लाइफ में से कुछ भी एग्जाम्पल बताना है आपको कि जिसमें जो ऑब्जेक्ट की शेप होती है वो चेंज होती है। तो आप इसका आंसर करेंगे, some example from daily life where force changes shape of an object are flour, यानी आटा। अब आप आटे को जब गूंदते हैं तो आटे में जब गूंदते हैं आप तब उसकी शेप कैसी होती है और गूंदने के बाद कैसी शेप होती है, उसमें भी फोर्स अप्लाई होता है। रबर बैंड को अगर हम रबर को कहीं अटका दें और खींचें तो उसमें भी फोर्स अप्लाई हो रहा है। कार एक्सीडेंट में अगर एक्सीडेंट हो रहा है तो कार में कहीं कहीं दाग हो जाते हैं, कहीं कहीं पिचक जाती है, उसमें भी फोर्स अप्लाई हो रहा है। तो ये सारे कुछ एग्जाम्पल्स थे। तो आपकी आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके बाद आने वाले बेल आइकन को प्रेस करें। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए और सभी दोस्तों शेयर ज़रूर करिए। और आपको हमसे ऐसी ही इंफॉर्मेशन चाहिए एग्ज़ाम से रिलेटेड, स्कूल कब खुलेंगे या वर्कशीट के लिंक आपको प्रोवाइड हो जाए फर्स्ट डे ही जिस दिन आए, तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। हमारा channel name study with Aman cool से ही है वो, और आपको इसका लिंक हमारे अबाउट में मिल जाएगा और आप कमेंट कर देंगे तो मैं आपको कमेंट में भी दे दूँगी, या आप टेलीग्राम पे सर्च करेंगे आप हमारे चैनल का नेम तो आपको वहाँ पे भी मिल जाएगा, तो आप जाके देख सकते हैं और ज्वाइन हो जाइए, जिससे आपका और हमारा साथ हमेशा तक रहेगा। आपका आज का एक छोटा सा क्वेश्चन है, आपको मैंने ये चार पॉइंट बताए, इनमें चार में से आप कोई एक पॉइंट कमेंट सेक्शन में बताएंगे मुझे, कोई भी एक पॉइंट कमेंट सेक्शन में लिखेंगे जिससे आपको ये जो पॉइंट है वो लर्न हो जाए, क्योंकि आपको ये लर्न करना इम्पॉर्टेंट है। और जितना भी आपकी वर्कशीट में आ रहा है वो सब कुछ इम्पॉर्टेंट ही होता है, तो आप उसे अच्छे से ध्यान से पढ़िए और समझिए। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thanks for watching video, bye bye guys.